भक्त शिरोमणि रसखान जिनका हृदय परम भगवत भक्त और कृष्ण भक्ति प्रेम से ओतप्रोत था। इनका जन्म 1578 में पिहानी हरदोई उत्तर प्रदेश में पठान परिवार में हुआ। बचपन में इनका नाम सैयद इब्राहिम था। इनका परिवार भी भगवत भक्त था। बचपन में माता पिता के स्नेह के साथ ऐश्वर्य व लाड़ प्यार भी खूब मिला। पारिवारिक पृष्ठभूमि धार्मिक होने के कारण रसखान को भी धार्मिक जिज्ञासा बचपन में ही मिल गई। कुछ वैष्णव के अनुसार रसखान एक बनिए परिवार की लड़की पर बेहद आसक्त थे। एक दिन इन्होंने किसी को ये कहते सुना, भगवान से ऐसा प्रेम होना चाहिए जैसा प्रेम रसखान को बनिए की कन्या से है। बस इस बात ने इनको झंझोड़ कर रख दिया। अब तो इनके अंदर में भगवान के प्रति प्रेम की ललक जाग उठी और ये घर से निकल पड़े। रास्ते में कहीं भगवत कथा हो रही थी। व्यास गद्दी पर बैठे कथाकार बहुत ही सुबोध और सरल भाषा में भगवान श्री कृष्ण की लीलाओं का बड़े सुंदर ढंग से वर्णन कर रहे थे, जो इनके हृदय को छू गई। अकस्मात इनकी नजर भगवान श्याम सुंदर की रखी फोटो पर पड़ी और वहीं ठहर गईं। काफी समय तक टकटकी लगाकर देखते रहे। उनके नेत्र भगवान के मनोहारी रूप से हट नहीं रहे थे। यहाँ तक कि कथा समाप्त हो गई, श्रोतागण चले गए। इन्हें कोई होश नहीं, क्योंकि इनकी नजरें तो डे से अपलक हो गई। व्यास जी ने इस अद्भुत बालक के प्रेम को पहचाना और पूछा, वत्स क्या निहार रहे हो? बालक ने बड़ी विनम्रता से पूछा, पंडित जी, क्या सामने रखा चित्र भगवान कृष्ण का ही है? पंडित जी ने कहा, हाँ, यह उन्हीं नटवर नागर चितचोर का चित्र है। रसखान के नैनों में जैसे भगवान का रूप माधुर्य समा गया हो, गदगद कंठ से बोले, क्या कोई इतना दर्शनीय और मनभावन भी हो सकता है? व्यास जी ने कहा, जिसने इतनी सुंदर सृष्टि का निर्माण किया है वो दर्शनीय और मनभावन तो होगा ही। अब तो रसखान बड़े प्रेम से बोले, पंडित जी, यह मनमोहिनी सूरत तो मेरे हृदय में समा गई है, अब तो ये साक्षात मुखमंडल देखने का अभिलाषी है। आप मुझे इनका पता बता दो, मैं शीघ्र अति शीघ्र इनसे मिलकर अपने हृदय की तड़प को शांत कर सकूं। व्यास जी ने कहा, ये तो ब्रज के नायक हैं, ब्रज में ही मिलेंगे। रसखान तुरंत ही ब्रज के लिए निकल पड़े। जिसके हृदय में भाव जागृत हो जाए, प्रभु मिलन की तीव्र उत्कंठा जागृत हो जाए, उसे इसके आगे और कुछ नहीं सूझता। जैसे ही ब्रज भूमि का स्पर्श पाया, उसमें लोट लगाते लगाते इनके हृदय की मलिनता नष्ट हो गई और प्रेम की अश्रुधारा बह चली। वृंदावन के कण कण से गूंजती कृष्ण नाम की सुरीली धुन ने उन्हें आह्लादित कर दिया।
धामों में धाम परमधाम वृंदावन जैसे स्वर्ग की अनुभूति करा रहा था। एक दिन रसखान के मन में गोवर्धन धाम जाने की इच्छा हुई, तुरंत ही चल दिए। वहां पहुंचने पर बड़े प्रसन्नचित से श्रीनाथ जी के दर्शन के लिए मंदिर में प्रवेश के लिए घुसने लगे। वहां खड़े पुजारी ने टोकते हुए कहा, अरे कहाँ घुसे जा रहे हो? तुम्हारी वेशभूषा तो दूसरी है, तुम मंदिर में प्रवेश नहीं कर सकते। ये कैसा प्रतिबंध? वेशभूषा का भक्ति से क्या संबंध? पुजारी ने कहा, मैं कुछ नहीं सुनना चाहता, तुम्हें मंदिर में नहीं घुसने दूंगा। भाई, मैं भी इंसान ही हूँ। सबकी तरह मैंने भी एक स्त्री के गर्भ से जन्म लिया है। आपकी तरह ईश्वर ने मुझे भी सिमरन और दर्शन का अधिकार दिया है, फिर तुम मुझे कैसे दर्शन नहीं करने दोगे? पुजारी ने कहा, अपने ये तर्क किसी और को सुनाना, मैं विधर्मी को मंदिर में नहीं घुसने दूंगा। परंतु तुम इस प्रकार नहीं मानोगे। पुजारी ने गुस्से से रसखान को सीढ़ियों से धक्का दे मारा। रसखान को ऐसे व्यवहार की अपेक्षा नहीं थी। वे बहुत ज्यादा दुखी हुए और साथ साथ आश्चर्य भी हुआ कि ब्रज में ऐसी मति वाले इंसान भी रहते हैं। उनका कृष्ण प्रेम हिल्लोरे मार रहा था। उन्होंने अपने प्रियतम कृष्ण से मन ही मन अर्थ पुकार की और अगले दिन से दर्शन की चाहत में अन्न जल त्याग दिया। भगवान भला कब अपने भक्त की हृदय वेदना से अनभिज्ञ थे। भक्त की विकलता तो भगवान को भी विचलित कर देती है, उन्हें भला भक्त का दुख कहाँ सहन होता है। भक्तवत्सल भगवान श्री कृष्ण ने अपने भक्त की पीड़ा हरने के लिए साक्षात रूप प्रकट किया, पुजारी के दुर्व्यवहार की क्षमा मांगी और गोसाई विठल नाथ जी के पास जाने का आदेश दिया। अपने प्रियतम प्रभु का आदेश पाकर रसखान गोसाई जी के पास तुरंत पहुंचे। गोसाई जी ने उन्हें गोविंद कुंड में स्नान कराकर दीक्षित किया। सतगुरु का सान्निध्य लाभ मिलते ही रसखान की भक्ति का स्रोत फूट पड़ा, जो काव्य के रूप में बह निकला। अब तो भगवान कृष्ण की लीलाओं को अपने काव्य के रूप में वर्णन करते हुए आजीवन ब्रज में ही रह गए। केवल कृष्ण को ही अपना सखा, संबंधी, मित्र मानते हुए काव्य की ऐसी सुंदर रचनाएं लिखी कि वो सचमुच ही रस की खान बन गईं। अब तो उनकी एक ही लालसा थी, मेरा जब कभी भी जन्म हो तो यहीं ब्रज भूमि पर ही हो, मनुष्य बनूं तो रसखान के ही रूप में जन्म हो, पशु बनूं तो नंद के आंगन की ही गया बनूं, पर्वत बनूं तो यही गोवर्धन ही बनूं। इस प्रकार उच्च कोटि के काव्य और भक्ति के धनी रसखान ने प्रभु सिमरन करते हुए 45 वर्ष की आयु में निज धाम की यात्रा पूर्ण की। एक अद्भुत घटना घटी, वो ये कि जिनके दर्शन के लिए अनेकों योगी, सिद्धपुरुष, परम भक्त आदि जन तरसा करते हैं, उन्हीं भक्त वत्सल भगवान कृष्ण ने अपने निज हाथों से अपने इस प्रिय भक्त की अंत्येष्टि कर भक्त की कीर्ति को बाया। धन्य है ऐसे महान रसखान जिन्हें प्रेमपाश में बंधे भगवान की कृपा और दर्शन दोनों का परम सौभाग्य मिला।